तो बरेली में मौलाना तौकीर रजा का एक बयान सामने आया है। मौलाना तौकीर रजा हमेशा चर्चा में रहते हैं और उनके बयान भी हमेशा ही सुर्खियों का पात्र बने रहते हैं। इस बार भी उन्होंने बयान में ऐसी ऐसी बातें कही हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से लेकर अभी के जो तमाम मुद्दे हैं उन पर नज़र डालते हुए, प्रकाश डालते हुए उन्होंने एक एक मुद्दे को गंभीरता से लेते हुए हर एक सवाल का जवाब जो है वो दिया है। लेकिन ये जो पूरा बयान है, ये आप एक बात समझ सकते हैं कि इस पूरे बयान में जितनी भी बातें उन्होंने कही है, हो सकता है कि ये जो बयान है BJP की तरफ से चर्चा में लिए जाएं, क्योंकि इस पूरे बयान में BJP को आईना दिखाया गया है दोस्तों। जो पूरा बयान, उनका पूरा वक्तव्य इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, मौलाना तौकीर रजा, इससे पहले भी नुपुर शर्मा का जब मामला सामने आया था तो वो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में आए थे, क्योंकि उन्होंने ये कहा था कि अगर हमारी बात ये सरकार नहीं सुनेगी तो फिर हम इसको इंटरनेशनल लेवल पर लेकर जाएंगे। हम तो बोल रहे हैं कि आ, हमारे धर्म का बार बार अपमान हो रहा है, हमारे लोगों के साथ बदसलूकी की जा रही है, लेकिन सरकार उसकी तरफ ध्यान ही नहीं दे रही है। इस तरीके की बातें उन्होंने बहुत समय तक कही थी और उसके बाद देखते ही देखते वो जो मामला है धीरे धीरे करके नुपुर शर्मा के केस तक सामने आ गया दोस्तों। और ये भी बात सामने आने लग गई कि नुपुर शर्मा किसी भी वक्त गिरफ्तार हो सकती है। हालांकि वो अलग बात है कि गिरफ्तार नहीं हुई, क्योंकि संरक्षण किन लोगों का है वो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। देखिए मौलाना तौकीर रजा ने क्या कहा है, इस वक्त आपकी स्क्रीन पर वो खबर है। बरेली में मौलाना तौकीर रजा बयान दे रहे थे। उन्होंने कहा कि हमारा देश हिन्दू राष्ट्र नहीं बन सकता, मोहम्मद अली जिन्ना मुसलमान नहीं था। मुसलमान नहीं था का क्या मतलब है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। उन्होंने पूरा बयान मोहम्मद अली जिन्ना के लिए क्या दिया है वो भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले जो जिन विवादित इस वक्त जिन विवादित बयानों पर उन्होंने कटाक्ष किया है दोस्तों, वो आपके संज्ञान में होना चाहिए। आपको याद होगा थोड़े समय पहले स्वामी प्रसाद मौर्य ने एक बयान दिया था, एक वक्तव्य दिया था, वो श्री रामचरितमानस पर वो वक्तव्य था। स्वामी प्रसाद मौर्य के श्री रामचरितमानस पर बयान पर उन्होंने कहा कि श्री रामचरितमानस में जो लिखा है इस समय वैसा ही हो रहा है। PM modi पर उन्होंने तंज कसा और उन्होंने कहा कि आधुनिक भारत के वो भगवान हैं, इस बारे में तो वो ज़्यादा अच्छी तरीके से बता सकते हैं। शूद्र गवार ढोल पीटे जा रहे हैं, उनकी लड़कियां उठाई जा रही हैं, उनकी बेइज्जती की जा रही है। यानी उनका कहना है कि दलितों के साथ बहुत गलत बर्ताव किया जा रहा है, ये जो हुकूमत है हिंदुत्व के खिलाफ कर रही है। तौकीर रजा ने आस्थाओं पर बयान भी दिया। उनका कहना था कि आस्थाओं का टकराव हमारे देश के लिए अच्छा नहीं है। आस्थाओं को जब ठेस पहुंचती है तो आदमी विचलित हो, विचलित हो जाता है, बेचैन हो जाता है और हालात ख़राब हो जाते हैं। मैंने हमेशा ये बात कही, एक दूसरे की आस्थाओं का सम्मान किया जाना चाहिए, जबकि वो नहीं हो रहा है दोस्तों। इस देश में हर एक आस्था का मजाक बनाया जा रहा है, चाहे फिर वो सनातन धर्म की आस्था हो, चाहे फिर वो दूसरी आस्था हो, इस्लाम धर्म की आस्था हो। एक दूसरे पर कटाक्ष करके, एक दूसरे का धर्म उछाल कर आप क्या कर लेंगे या आप क्या सवाल खड़ा कर सकते हैं? इससे तो सिर्फ और सिर्फ राजनीति हो सकती है ना, वही इस देश की सत्ताधीन पार्टी कर रही है। इस देश के दो तबके को आपस में लड़ा दिया जाता है, वो आपस में लड़ेंगे, खून खराबा होगा, हिंसा होगी, उसके नाम पर वोट बटोरे जाएंगे। इस घिनौनी रणनीति का एक ही बोलबाला जो है वो हो सकता है दोस्तों, और उसका बोलबाला बुलंद एक ही पार्टी कर सकती है। वो कौन सी पार्टी है ये आपकी जानकारी में है बात, तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं बार बार कहती हूँ जनता जनार्दन है, वो सब कुछ जानती है। उन्होंने ही इन लोगों को कुर्सी पर बैठाया है और वही उन्हें इस कुर्सी से नीचे भी उतारना जानती है। तो आप दर्शक भी मेरे लिए इस देश की जनता है जो अच्छी तरीके से जानते हैं कि इस देश में इस वक्त क्या हो रहा है, कौन किसके ऊपर कीचड़ उछाल रहा है, कौन किसके ऊपर किस तरीके की अनर्गल टिप्पणियां कर रहा है। बावजूद इसके सरकार किसी तरीके का एक्शन नहीं ले रही, क्योंकि वो चाहती है ऐसा हो, और ऐसा होगा तो वोट बैंक की राजनीति वो कर पाएगी। देखिए दोस्तों, तौकीर रजा ने आगे पंडित धीरेन्द्र शास्त्री पर भी बयान दिया। उनका कहना था आज हिंदू मुस्लिम पर बयान दो फिर जान को खतरा हो जाएगा। आपको याद होगा थोड़े समय पहले धीरेन्द्र शास्त्री जो हैं, बागेश्वर धाम सरकार वाले महाराज जी, तथाकथित महाराज जी जो हैं दोस्तों, उनका बयान सामने आया था और उनका कहना था, उनके चचेरे भाई का कहना था कि उनको फ़ोन पर धमकी मिली है। अब फ़ोन पर धमकी मिली तो पुलिस ने अज्ञात के खिलाफ मामला दर्ज किया। फिर ये बात उठने लग गई कि आ, बाबा जी तो चमत्कारी हैं, तो फिर नाम क्यों नहीं पता लगा पाए हैं अभी तक। तो वो जो पूरा मामला है वो खड़ा होता चला गया। तो पहले आप ये बोलो कि हम इस देश के लोकतांत्रिक होते हुए भी, जहां इस देश में लोकतंत्र जिंदा है, इस देश का लोकतंत्र कहता है कि हर आ, आ, धर्म जो है उसको समान अधिकार है, धर्मनिरपेक्ष हमारा पूरा देश है। ऐसे धर्मनिरपेक्ष देश में आप एक समुदाय की बात करते हैं सिर्फ और एक समुदाय को बेदखल करने की बात करते हैं, उसके बाद भी लगातार उन सारी चीज़ों को बढ़ावा देते हैं, फिर आप ये बोलते हैं कि उसी धर्म से आपको खतरा है। उनका कहना था दोस्तों कि हिंदू मुस्लिम पर वो बयान देते हैं पहले, फिर बोलते हैं कि जान को खतरा है। देखिए, उन्हें जान का खतरा नहीं है, वो पॉपुलर होना चाहते हैं, ऐसा तौकीर रजा ने कहा है। तौकीर रजा ने यह कहा कि इस्लाम अमन और शांति का भाईचारे का पैगाम देता है। हिंदू राष्ट्र बनाने वाले न जाने कितने आए कितने गए, हमारे देश को हिंदू राष्ट्र नहीं बनाया जा सकता। यह आस्थाओं का देश है, हमारा देश गुलदस्ता है, यहाँ हर रंग हर फूल खिलते रहेंगे। तौकीर रजा ने आगे कहा कि जिन्ना मुस्लिम नहीं था। अब पूरी बात सुनिए। उनका कहना था मुसलमान बनकर उसने इस देश का बंटवारा किया। आरएसएस की प्लानिंग ये थी कि गांधी की हत्या होगी तो मुसलमानों का कत्लेआम हो जाएगा, वो गोडसे की बात कर रहे थे। लोगों को ये लगेगा कि गांधी की हत्या किसी मुसलमान ने, ने ही की है। एक साथ दो कोशिश की गई, मगर दोनों कोशिशें मुसलमानों मुसलमानों ने नाकाम कर दी। देखिए, कहीं ना कहीं उन्होंने मुस्लिम समुदाय का पक्ष रखते हुए ये सारी बातें कही हैं, ये सारे बयान दिए हैं। लेकिन इस तरीके के बयान दोस्तों कई लोगों की तरफ से आ रहे हैं सामने। कई लोग ऐसे बयानों के जरिए कटाक्ष भी करते हैं सरकार पर, कई लोग बिना कटाक्ष किए ही बहुत कुछ कह जाते हैं। उनके बहुत कुछ में आपको खंगालना पड़ेगा कि वो असल में कहना क्या चाह रहे हैं, वो संकेत किस तरफ कर रहे हैं, यह हमें समझना पड़ेगा। देखिए, इस देश में कोई की वक्त था जब एकदम जो दो समुदाय होते होते थे, या फिर आप चाहे फिर वो आप धर्म के नाम पर बात कर लीजिए, जाति के नाम पर बात कर लीजिए, सब मिलजुल कर रहते थे। अभी भी मिलजुल कर रहते हैं, लेकिन प्रदर्शित जब तक नहीं किया जाएगा कि वो अलग अलग है, तब तक वोटों की राजनीति कैसे होगी? वोटों की राजनीति तब तक संभव नहीं है जब तक आप फूट ना डाल दें लोगों में। और ये अंग्रेजों की नीति थी, याद होगा ना आपको, फूट डालो राजनीति करो, वही नीति जो है इस वक्त अपनाई जा रही है। Amit Shah जी कहते तो है कि अंग्रेज चले गए, अपनी चीजें छोड़कर चले गए, इतिहास छोड़कर चले गए, उनके मुताबिक इतिहास में भी बदलाव होना चाहिए, लेकिन आप तो एक अलग इतिहास लिख रहे हैं। और किस तरीके का इतिहास है? ये इतिहास है देश को जोड़ने का नहीं, देश को तोड़ने का। और लगातार एक एक चीज, एक एक पिलर जो है, एक एक आधारशिला जो है वो खड़ी की जा रही है कि इसके जरिए तोड़ेंगे, इसके जरिए तोड़ेंगे, इसके जरिए तोड़ेंगे। कैसे? ये देश आ, हमेशा से अपने भाईचारे, हमेशा से अपनी एकजुटता के लिए जाना जाता रहा है, आज भी उसी एकजुटता के लिए जाना जाता रहा है। और मुझे नहीं लगता है दोस्तों कि हमारे देश का कोई भी नागरिक एक दूसरे से चिढ़ता है। अभी भी हिंदू मुस्लिम में भाईचारा बरकरार है, कायम है। कई जगह ऐसी खूबसूरत तस्वीरें आपको देखने को मिलेगी जहां एक ही साइकिल पर मौलाना साहब भी बैठे हैं और दूसरे में आ, हमारे संत महंत जो है वहाँ वो बैठे हैं बगल में। तो ये तस्वीरें भी आज भी कायम हैं। और आज भी ये जो असली में जनता जो है दोस्तों इस देश की, वो ये नहीं चाहती कि ये बंटवारे की राजनीति हो, जबकि यही बंटवारे की राजनीति जो है कहीं ना कहीं 2014 से जो चलन शुरू हुआ ये अब चलता चला जा रहा है। ऐसे में देखना ये है कि इन सारे बयानों से फायदा क्या होगा। आप एक धर्म पर कटाक्ष करेंगे, फिर वो वो दूसरे धर्म पर कटाक्ष करेंगे, वो जाति पर कटाक्ष करेंगे, दलितों को दबाया जाएगा, इससे क्या साबित हो जाएगा? सबसे ज़रूरी है कि उन ताकतों को ध्वस्त किया जाए जो ताकतें इस देश को बांटने की कोशिश कर रही है। बहुत ज़रूरी है दोस्तों का, और ये हमारे देश की जनता को ही करना पड़ेगा। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको ये पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।